स्वागत है आप सभी का नई कहानी में। मेरा नाम सुशांत है। कभी कभी हम ऐसे लोगों की बातों पर यकीन कर लेते हैं जो हमारी ज़िंदगी में जहर घोलने का काम करते हैं। इस दुनिया में सबसे खूबसूरत रिश्ता पति पत्नी का होता है। ये रिश्ता जितना खूबसूरत होता है, उतना ही कमज़ोर भी होता है। और देखा जाए तो एक यही रिश्ता बहुत मजबूत भी होता है। उन पति पत्नी के लिए जो दूसरों की बातों में ना आकर अपने घर को ख़राब ना करें और जो कपल अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में खुश रहने के बजाय दूसरों की उल्टी सीधी बातों पर यकीन करते हैं, वो अपने इस खूबसूरत रिश्ते को कमज़ोर कर देते हैं। मैं भी आज आपको पति पत्नी के भरोसे से रिलेटेड एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। आज मेरी शादी होने जा रही थी और मैं बहुत खुश था क्योंकि जिस लड़की के साथ मेरी शादी होनी थी वो मेरी मोहब्बत थी और मैंने उसके साथ अपनी ज़िंदगी के सुहाने सपने देखे थे। मेरे सिर पर सेहरा बंध चुका था। बारात निकलने में सिर्फ कुछ देर का ही समय रह गया था। आज मैं इतना खुश था और इतना खूबसूरत लग रहा था कि मुझे डर लग रहा था कहीं मेरी खुशियों को नज़र ना लग जाए। और फिर ऐसा ही हुआ था। जितनी खुशी मुझे दूल्हा बनकर हो रही थी, उतना ही मुझे बाद में अफसोस भी होने लगा था, क्योंकि मेरे पापा ने अपने बेटे की शादी की खुशी में बहुत सारे भिखारियों को बुलाया हुआ था, जिनको वो आज स्पेशली अपने बेटे की शादी में दान दे सकें। घर में सारे भिखारी लाइन में खड़े हुए थे। जब एक भिखारी ने मेरे पापा से कहा कि मुझे आपके बेटे से कुछ ज़रूरी बात करनी है, उस भिखारी की बात सुनकर मेरे पापा चौंक गए थे, क्योंकि लगभग ये दस भिखारी थे और सभी अलग अलग जगह से आए थे। हम लोग इनमें से किसी को भी नहीं जानते थे। आखिर ये भिखारी मुझसे क्या बात करना चाहता था? मेरे पापा ने जब उससे इस बारे में पूछा तो वो कहने लगा कि आज जो बात मैं आपके बेटे से करने जा रहा हूँ वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप मुझे दो मिनट के लिए अपने बेटे के कमरे में जाने की परमिशन दें तो उसकी आने वाली ज़िंदगी संभल सकती है। मेरे पापा इस भिखारी की बात सुनकर घबरा गए थे और उन्होंने उसे मेरे कमरे में अंदर आने की परमिशन दे दी थी, जबकि मैं शीशे के सामने खड़ा हुआ खुद को देख रहा था और खुश हो रहा था कि मैं दूल्हा बनकर कितना अच्छा लग रहा हूँ। जैसे ही मैंने पीछे पलट कर देखा तो मेरे पीछे एक भिखारी खड़ा हुआ था, जिसके चेहरे पर दाढ़ी मूछ थी। वो फटे पुराने कपड़े पहने हुए था। वो मेरे पास आकर खड़ा हो गया और मुझे गौर गौर से देखने लगा। मैंने कहा, तुम अंदर कैसे आए? क्या तुम्हें बाहर दान नहीं मिला? रुको, मैं तुम्हें अभी पैसे देता हूँ। मैंने उसे पैसे देने के लिए जैसे ही अपनी जेब में हाथ डाला तो उसने मेरा जेब में डलता हुआ हाथ अचानक पकड़ लिया और कहने लगा कि मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। मैंने कहा, हाँ बताओ, तुम्हें मुझसे क्या ज़रूरी बात करनी है?
उसने मुझसे एक ऐसी बात कही जिसे सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी, जबकि मेरा मन कर रहा था कि मैं इस भिखारी का गला दबा दूं, क्योंकि इसने मेरे बारे में कुछ गलत नहीं कहा था, बल्कि मेरी होने वाली पत्नी के बारे में मुझे एक ऐसी बात बताई थी जिसे सुनकर मेरे होश उड़ गए थे और मुझे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। मैं उससे बहुत प्यार करता था। उसकी और मेरी मुलाकात मेरे दोस्त की शादी में हुई थी, जब वो मेरे दोस्त की पत्नी के बराबर में बैठी हुई थी और मैं उसे नज़र भर कर देख रहा था। वो बहुत शरीफ परिवार की थी, क्योंकि जब मेरे दोस्त के बराबर में ढेर सारे लड़के आकर खड़े हो गए और उसकी पत्नी के साथ वो हंसी मजाक करने लगे तो वो वहाँ से उठकर चली गई थी, जबकि बाकी सारी लड़कियाँ वहाँ बैठी हुई लगातार मेरे दोस्तों के साथ बातचीत कर रही थी और खूब हंस हंस कर बातें कर रही थी। मुझे उसकी ये आदत बहुत पसंद आई थी, क्योंकि मुझे शुरू से ही साफ़ करैक्टर की लड़कियाँ बहुत पसंद थी, जबकि मैं खुद भी ऐसा ही था, किसी की बहन बेटी पर नज़र नहीं डालता था। मुझे लड़कियों का लड़कों के साथ हंसी मजाक करना और दोस्ती करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, इसलिए मैंने फैसला कर लिया था कि मैं ऐसी लड़की के साथ शादी करूँगा। मैंने घर आने के बाद फ़ौरन ही अपनी मम्मी और बहन को इस लड़की के बारे में बता दिया था। हैरानी तो मुझे उस समय हुई थी जब मैंने उस लड़की को अगले दिन अपने ही घर में मौजूद देखा। वो मेरी बहन की दोस्त निकली। उसके साथ मेरी बहन की दोस्ती अभी नई नई हुई थी और वो पढ़ाई के सिलसिले में मेरी बहन के पास आई थी। और ये बात भी बहुत अच्छी थी कि वो अकेली नहीं बल्कि अपनी माँ को हमारे घर लेकर आई थी। उसकी माँ मेरी मम्मी को बता रही थी कि हम बहुत शरीफ लोग हैं, मेरी बेटी को आपकी बेटी से पढ़ाई के सिलसिले में कुछ काम था, इसलिए वो अकेली यहाँ नहीं आई, जबकि मुझे साथ लेकर आई है। मेरी बहन अपने दोस्त के लिए किचन में चाय बना रही थी जब मैंने उसे जाकर बताया कि कल मैं तुम लोगों को इस लड़की के बारे में ही बता रहा था। ये बात सुनकर तो मेरी बहन खुशी से उछल पड़ी थी और कहने लगी कि भैया ये लड़की तो बहुत अच्छी है, जितनी सुंदर देखने में है उतनी ही करैक्टर की साफ़ है, क्योंकि कॉलेज में इसकी दोस्ती सिर्फ उन्हीं लड़कियों से है जो इज्जतदार परिवारों की है। इसने अभी अभी हमारे कॉलेज में एडमिशन लिया है। मैंने इससे कहा हुआ है कि अगर तुम्हें पढ़ाई में कुछ समझ नहीं आए या किसी चीज़ की हेल्प चाहिए हो तो मुझे ज़रूर बताना, मैं तुम्हारी पूरी पूरी मदद करूँगा। इसे अपने नोट्स कंप्लीट करने थे, इसलिए मेरे पास आई है। मैंने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम मम्मी को बताओ और वो जल्दी ही इसकी माँ से मेरे रिश्ते की बात करे। आज तो इस बारे में बात नहीं हो सकी थी, क्योंकि मम्मी ने कहा था कि पहली बार वो लोग हमारे घर पर आए हैं, मैं पहली ही बार में उनसे ये बात नहीं कर सकती। घर आए मेहमानों से एकदम ये बात नहीं की जाती, अच्छा नहीं होता, किसी को हमारी बात बुरी भी लग सकती है। मम्मी की बात सुनकर मैंने अपनी थोड़ी बेचैनी कम की थी, क्योंकि मैं कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हो रहा था। मम्मी ने इस बारे में पापा से भी बात की तो पापा को भी मेरी पसंद से कोई ऐतराज़ नहीं था। हमारे घर के बराबर में हमारे पड़ोसी अग्रवाल अंकल की फैमिली रहती थी। उनके तीन बेटे और दो बेटियाँ थीं। दो बेटे और एक बेटी की शादी हो चुकी थी। एक बेटा और एक बेटी कुंवारे थे। मेरी मम्मी को उनकी बेटी टीना बहुत पसंद थी और वो हमारे घर पर आती जाती भी बहुत थी। वो मेरी बहन से शुरू से ही दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करती थी, मगर ना जाने क्यों मेरी बहन उसे ज़्यादा मुंह नहीं लगाती थी। जब मेरी बहन के सामने मम्मी कहती थी कि मैं टीना को अपने घर की बहू बनाना चाहती हूँ, तो मेरी बहन इस बात पर मम्मी से बहस करने लग जाती थी और कहती थी कि मुझे ये लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मैं इसको अपनी भाभी नहीं बनाना चाहती। मुझे टीना में कुछ इंटरेस्ट नहीं था, मुझे तो पूजा पसंद आ गई थी और अब मैं कुछ भी करके उससे शादी करने वाला था। मैंने मम्मी से कहा था कि आप जल्द से जल्द उसके घर जाकर रिश्ते की बात करके आओ। इसलिए कुछ दिनों के बाद मेरे मम्मी पापा पूजा के घर चले गए थे और मेरे लिए उसका हाथ मांग लिया था। पूजा के घर वालों को भी इस रिश्ते से कोई ऐतराज़ नहीं था और इस तरह जब हम दोनों का रिश्ता फिक्स हो गया तो मैंने पूजा से बातचीत करना शुरू कर दी थी। पूजा मुझसे बात करने में बहुत शर्मा रही थी और मेरे इस काम में मेरी बहन ने बहुत मदद की थी। मेरे घर वालों ने मेरी और पूजा के एंगेजमेंट करने का फ़ैसला कर लिया था और हम दोनों के एंगेजमेंट के लिए एक छोटा सा फंक्शन रखा गया था, जिसमें हमारे कुछ रिश्तेदार, आस पड़ोसी और मेरे कुछ दोस्त वगैरह आने वाले थे। मेरी मम्मी ने हमारे आस पड़ोसियों को भी मेरी एंगेजमेंट में इनवाइट किया था और इस तरह मेरी पूजा के साथ एंगेजमेंट हो गई थी। मैं बहुत खुश था कि जैसा मैं चाहता था वैसा ही हो गया। एंगेजमेंट के कुछ दिनों बाद शादी की डेट भी फिक्स हो गई थी। वैसे तो पूजा अभी पढ़ना चाहती थी, उसके घर वाले इतनी जल्दी शादी करने के लिए तैयार नहीं थे, मगर मैंने कहा था कि हमारे घर आने के बाद पूजा को अपनी पढ़ाई नहीं रोकनी पड़ेगी, मैं उसकी आगे की पढ़ाई पूरी करवाऊंगा। ये बात पूजा और उसके परिवार वालों को बहुत पसंद आई थी, इसलिए शादी की डेट एंगेजमेंट के दो महीने बाद की तय हो गई थी। अब मेरी और पूजा की बात फ़ोन पर हुआ करती थी। वैसे तो वो मुझसे फ़ोन पर बात करने में बहुत शर्माती थी, लेकिन जब मैं उसे कहता था कि अब हम दोनों की शादी होने वाली है, हम दोनों एक पवित्र बंधन में बंधने जा रहे हैं, तो फिर तुम्हें मुझसे शर्माने की क्या ज़रूरत है। मेरी बात पर वो थोड़ी तसल्लीमंद हुआ करती थी। कई दिन इसी तरह से गुजर गए थे और फिर धीरे धीरे देखते ही देखते हम दोनों की शादी का समय भी आ गया था। टीना जो कि शादी से पहले हर दिन हमारे घर पर आती थी, अब जैसे जैसे मेरी शादी का समय करीब आ रहा था, उसने हमारे घर आना जाना बंद कर दिया था। मेरी मम्मी बार बार उसके बारे में पूछती थी, क्योंकि मेरी मम्मी उसे बहुत पसंद करती थी। वो मेरी मम्मी को इम्प्रेस करने के लिए उनके सारे काम किया करती थी, जबकि मेरी बहन को उसका हमारे घर में आना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। टीना वैसे तो मुझसे भी बात करने की कोशिश करती थी, मगर मैं शुरू से ही लड़कियों से दोस्ती नहीं करता था, इसलिए मैं उससे दूर दूर रहता था। और फिर फाइनली मेरी शादी का टाइम भी आ गया था। मेरी शादी से मेरे घर वाले बहुत खुश थे। पूजा के घर बारात ले जाने में सिर्फ आधा घंटा रह गया था। मैं दूल्हा बनकर शीशे में खुद को देख रहा था और सोच रहा था कि मेरा जो कमरा अभी खाली पड़ा हुआ है, कुछ समय के बाद इसमें मेरी पत्नी आकर इस घर और कमरे को रोशन कर देगी। मैंने पीछे पलट कर देखा तो भिखारी खड़ा हुआ था। मैं उसे पैसे देने के लिए अपनी जेब से निकाल रहा था तो कहने लगा कि मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। मैंने कहा, बताओ क्या बात करनी है? तो वो कहने लगा कि मैं अभी बहुत जल्दी में हूँ, मैं तुम्हारा कीमती समय बर्बाद नहीं करूँगा। मैं उसकी बात सुनकर शॉक्ड रह गया था। मैंने गौर से उसे देखा तो वो बड़े ही अजीब से गंदे से हुलिये में मेरे सामने खड़ा हुआ था। वो मुझसे एक अजीब से अंदाज में कहने लगा कि तुम ये शादी मत करो वरना तुम बहुत पछताओगे। मैंने अचानक उसे घूर कर देखा। मैंने कहा, तुम यहाँ मुझे ज्ञान देने के लिए आए हो। मैं जानता हूँ कि तुम्हें पैसों की ज़रूरत है। थोड़े पैसों में अगर तुम्हारा भला नहीं होता तो मैं तुम्हें और ज़्यादा पैसे दे देता हूँ, मगर मेरे सामने बकवास करने की ज़रूरत नहीं है। वो कहने लगा, मैं ये बात तुम्हारे भले के लिए ही कह रहा हूँ और तुम उल्टा मुझ पर ही गुस्सा कर रहे हो। मुझे इसी बात पर गुस्सा आया था, मगर मैंने अपने आप पर कंट्रोल किया। मैंने उसे कहा कि तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? क्या तुम जानते हो कि मेरी होने वाली पत्नी कौन है? वो कहने लगा कि हाँ, मैं अच्छी तरह से उस लड़की को जानता हूँ। दरअसल वो लड़की करैक्टर की बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। अगर तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं आता तो तुम मुझसे शादी करके देख लो। मैं तो तुम्हारी भलाई चाहता हूँ कि शादी करने से पहले ही तुम्हारी आंखें खुल जाएं और ऐसा ना हो कि बाद में देर हो जाए और तुम्हें पछतावा करना पड़े। मैं जानता हूँ कि बाद में तुम्हें पछतावा होने वाला है। बाद में तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा कि तुमने कितनी बड़ी गलती की है। उसकी इतनी बड़ी बात सुनकर मेरा मुंह खुला का खुला रह गया था। अभी मैं संभल भी नहीं पाया था कि वो कहने लगा कि शादी के बाद जब तुम अपनी पत्नी की हरकतें देखोगे तो तुम समझ जाओगे कि मैंने तुमसे बिल्कुल सही कहा था। अभी वो मुझसे बातें कर ही रहा था कि अचानक मेरे पापा कमरे के अंदर आ गए और कहने लगे कि बेटा शुभ मुहूर्त निकला जा रहा है, जल्दी चलो। वो भिखारी मेरे कमरे से निकल गया। मैं लगातार उसको देखते जा रहा था। जब मेरे पापा कहने लगे, मैं जानता था कि ये तुमसे मोटी रकम वसूल करने के लिए आया होगा, बस लोगों को तो पता चल जाए कि कौन दूल्हा है, तो फिर ज़्यादा पैसे लेने के लिए ये लोग कहते हैं कि हमें दूल्हे से ज़रूरी बात करनी है। तुमने इसलिए भिखारी को ज़्यादा पैसे तो नहीं दिए हैं ना? मैंने पापा की बात पर कहा कि उसने मुझसे ज़्यादा पैसे नहीं मांगे, जितने मैंने उसे दिए उसने खामोशी से रख लिए। पापा कहने लगे, क्या इसने तुमसे कोई बात कही है? मैंने कहा कि नहीं, बस मुझे दुआएं दे रहा था। पापा कहने लगे कि चलो ये तो अच्छी बात है, अब हमें बारात लेकर निकलना होगा। और फिर हम लोग बारात लेकर निकल चुके थे।
मेरे दिमाग में बार बार उसी भिखारी की बात घूम रही थी, मगर फिर मैंने अपने दिमाग से इस बात को झटकने की कोशिश की और फिर शादी हॉल पहुंचने के बाद सारी रस्में पूरी हो गई थी और पूजा विदा होकर हमारे साथ मेरे घर आ गई थी और फिर उसे दुल्हन बनाकर मेरे कमरे में भेज दिया गया था। मैं उससे मिलने के लिए बेकरार हो रहा था। मैं जैसे ही कमरे के अंदर गया तो अपनी पत्नी को देखकर मैं बहुत खुश हुआ था। वो दुल्हन का लाल जोड़ा पहनकर बिस्तर पर बैठी हुई थी और बहुत सुंदर लग रही थी, मगर उसकी आंखें देखकर मैं अचानक घबरा गया था क्योंकि उसकी आंखों में एक अजीब सी नमी थी। मैं बिस्तर पर उसके करीब जाकर बैठ गया था। जब मैंने उसका हाथ अपने हाथों में लिया तो वो झटके से पीछे हो गई और बहुत घबराने लगी थी। मैंने कहा, तुम्हें क्या हुआ है? मेरी बात सुनकर वो रोने लगी। मैं उसे चुप करवाने के लिए उसके करीब गया और उसको छूने की कोशिश करने लगा तो अचानक वो सहमने लगी और थोड़ी देर के बाद वो बेहोश हो गई थी। मैं उसे इस तरह देखकर घबरा गया था। मैंने जल्दी से अपनी मम्मी को आवाज़ लगाई तो वो घबरा कर मेरे कमरे में आई और उन्होंने जब पूजा को बेहोश देखा तो कहने लगी कि तुमने इसके साथ ऐसा भी क्या कर दिया जो ये बेहोश हो गई। मैंने मम्मी से कहा, मैंने तो कुछ भी नहीं किया। अब मैं उनको क्या बताता कि हम दोनों के बीच तो अभी तक कोई बात भी नहीं हुई थी। बात शुरू होने से पहले ही पूजा बेहोश हो गई थी। मेरी मम्मी ने कहा कि आज की रात इसे इसी तरह से सोने दो, सुबह जब ये होश में आती है तो देखते हैं कि उसकी तबीयत कैसी है। इसी तरह सारी रात पूजा बेहोश रही थी और मेरा दिमाग बार बार उसी भिखारी की तरफ जा रहा था। मैं यही सोच रहा था कि पूजा मुझसे पीछे हट रही थी और फिर मेरे करीब होने पर वो बेहोश हो गई। आखिर क्या बात है? मुझे एकदम पूजा पर गुस्सा आने लगा था। फिर मैं बेसब्री से सुबह होने का इंतज़ार कर रहा था ताकि मैं पूजा से बात कर सकूं। मैंने पूजा से पूछा कि तुम्हें रात क्या हो गया था? परसों ही तो हमारी बात हुई थी, तुम बिल्कुल ठीक थी और कल तो तुमने मुझसे कोई बात भी नहीं की। थोड़ी देर के बाद मेरे दोस्त आ गए थे और मैं उनके साथ बातचीत करने में बिजी हो गया था। जैसे ही मैं कमरे के अंदर गया तो मैंने देखा कि मेरी पत्नी वहाँ पर मौजूद नहीं थी। मैंने कमरे के चारों तरफ देखा था और फिर जब कमरे से बाहर आया तो अपनी बहन से पूछने लगा कि पूजा कहाँ है, तो वो कहने लगी कि भैया पूजा आपके पीछे पीछे छत पर गई है। मैंने चौंकते हुए कहा कि मेरे पीछे पीछे? तो वो कहने लगी, वो अभी तो मुझे बता कर गई है कि आप छत पर हो और आपने उसे छत पर बुलाया है। मैं दिल ही दिल में सोचने लगा कि मैं तो छत पर नहीं गया, बल्कि मैं तो बाहर अपने दोस्तों से बातचीत कर रहा था।
मैं छत की सीढ़ियों तक ही पहुंचा था कि मेरी पत्नी अचानक नीचे उतरकर आने लगी। मैंने कहा, तुम छत पर क्या कर रही थी? वो मेरे सवाल पर घबरा गई और कहने लगी कि घर में मुझे गर्मी लग रही थी, इसलिए छत पर हवा खाने के लिए गई थी। ये कहकर वो फ़ौरन ही अपने कमरे के अंदर आ गई। मेरा दिमाग तो घूम कर रह गया था। उसने मेरी बहन से कुछ और कहा था और वो मुझसे कुछ और कह रही थी। मैं सोचने लगा था कि जिन खूबियों की वजह से मैंने पूजा को पसंद किया था, वो खूबी तो उसके अंदर से ख़त्म होती जा रही थी। अब मैं ये सोच सोच कर पागल हो रहा था कि पूजा भला ऐसा कैसे कर सकती है। मेरा तो सोच सोच कर खून खोलने लगा था। आखिर उसकी ऐसी भी क्या मजबूरी है, क्यों वो मुझसे दूर जा रही है। शादी की पहली रात भी उसने पूरी तरह से ख़राब कर दी थी। एक दिन तो मम्मी ने भी मुझसे कहा था कि तुमने पूजा के साथ शादी क्यों की है जब तुम उससे दूर जा रहे हो। जब मैं तुम दोनों को देखती हूँ, दोनों एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी हैप्पी कपल्स की तरह नहीं रहते। वो तुम्हारी पत्नी है और तुम उसे अपनी पसंद से यहाँ लेकर आए हो, तो फिर उसकी कदर क्यों नहीं करते। अब मैं मम्मी को क्या बताता कि मैं उससे दूर नहीं भाग रहा, बल्कि वो मुझसे दूर भाग रही है। मम्मी कहने लगी कि वो तो बहुत सीधी सादी लड़की है, मैं उससे तुम्हारे बारे में कुछ पूछती हूँ तो वो मुझे कुछ बताती ही नहीं है, इसलिए मैं तुमसे पूछ रही हूँ। बताओ, शादी के बाद से तुम दोनों एक दूसरे से अलग अलग क्यों रहते हो? मैंने इस बारे में मम्मी को कुछ भी नहीं बताया था। अब मैंने फैसला कर लिया था कि मैं पूजा से साफ साफ बात करूँगा और उससे पूछूंगा कि मुझे बताओ, मैं जब भी तुम्हारे करीब जाने की कोशिश करता हूँ तो तुम मुझसे दूर हो जाती हो, क्योंकि ऐसा एक बार नहीं बल्कि कई बार हो चुका था। लेकिन इस दौरान मैं देख रहा था कि हमारे घर पर टीना बहुत आ रही थी। उसने मेरी पत्नी से दोस्ती कर ली थी और वो हमेशा मेरी पत्नी के साथ रहती थी, जबकि मेरी बहन पूजा से टीना की दोस्ती को मना किया करती थी, मगर पूजा उसकी बात को मानती ही नहीं थी। पूजा और टीना दोनों ही बिहेवियर की बहुत अलग अलग लड़कियां थीं, मगर फिर भी पूजा की टीना के साथ बढ़ती हुई दोस्ती मेरे लिए हैरानी खड़ी कर रही थी, क्योंकि शुरू से ही पूजा ऐसी लड़की थी जो ज़्यादा लड़कियों को अपना दोस्त नहीं बनाती थी। जो लड़कियां घूमना फिरना ज़्यादा करती हैं या फिर दूसरों के घरों में ज़्यादा रहती हैं, टीना तो ऐसी ही लड़की थी। उसको लड़कों के साथ दोस्ती करना बहुत अच्छा लगता था और दूसरों के घरों में आना जाना तो उसको बहुत ही पसंद था। अब मैं जब भी अपने घर में आता था और अपनी पत्नी के पास जाने की कोशिश करता तो टीना मेरी रुकावट बन रही थी, क्योंकि वो मेरी पत्नी के पास बैठी हुई होती थी और मेरी पत्नी थी कि बस हमेशा डरी डरी रहती थी। हमेशा अपने मोबाइल पर उसका ध्यान रहता था। मैं कभी उसका मोबाइल छूने की कोशिश भी करता तो वो फ़ौरन मोबाइल को मेरे पास से हटा लिया करती थी। न जाने उसके मोबाइल के अंदर ऐसा क्या था। एक दो बार तो मैंने उसे किसी से फ़ोन पर बात भी करते हुए सुना था। जैसे ही मैं ये जानने की कोशिश करता कि वो किससे बात कर रही है तो वो सावधान हो जाती थी।
अभी भी टीना मुझसे दोस्ती करना चाहती थी और अब मुझे ना जाने क्यों टीना बहुत अच्छी लगने लगी थी, क्योंकि वो मेरे सामने मेरे फेवरेट कलर के कपड़े पहनकर आती थी और उसके चेहरे पर खूब मेकअप होता था, जबकि मेरी पत्नी तो उसके सामने एक मामूली सी लड़की लगती थी जो घर के नॉर्मल से कपड़ों में होती थी। टीना मुझे अकेले देखकर मुझसे इधर उधर की बातें करना शुरू कर देती थी और अब मुझे उसकी बातें बहुत पसंद आती थी। कई दिन इसी तरह से गुजर गए थे। मेरी पत्नी का अभी भी वही हाल था। वो मुझे अपने करीब नहीं जाने देती थी और ना ही मेरा कोई ख्याल रखती थी, बस अपनी ही दुनिया में मगन रहती थी। पता नहीं उसका करैक्टर कैसा था, क्योंकि अगर उसका करैक्टर अच्छा होता तो अपने पति को कुछ कहने की कोशिश ज़रूर करती। जो पत्नी अपने पति से दूर भागती है और ऐसी हरकतें करती है जिससे उसके पति के दिल में शक पैदा हो जाए, तो ऐसी औरत ज़रूर करैक्टर की ख़राब होती है। मुझे उस भिखारी की बात पर यकीन आ गया था। एक दिन तो बातों बातों में मुझसे टीना कहने लगी कि आखिर तुम्हें पूजा के अंदर ऐसा भी क्या नज़र आया था जो मुझ में नहीं है। तुम मेरे साथ शादी कर लेते तो मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखती, मगर तुम तो पूजा के दीवाने हो गए थे। मैं आज भी तुमसे प्यार करती हूँ और अगर तुम मुझे एक्सेप्ट करना चाहो तो मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आने के लिए तैयार हूँ। पूजा तो तुम पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती, मुझे तो ऐसा लगता है जैसे उसकी ज़िंदगी में कोई और है। टीना की बात सुनकर अचानक मुझे एक ज़ोरदार झटका लगा था। वो बिल्कुल ठीक कह रही थी। मुझे अफसोस हो रहा था कि मैंने पूजा से शादी करके बहुत बड़ी गलती कर दी। जिस लड़की को मेरी कदर नहीं है उसके साथ शादी करके मुझे पछतावा हो रहा था। ये बात मैं अपने घर में किसी से भी नहीं कर सकता था, क्योंकि वो सबके सामने बहुत सीधी बनकर रहती थी, मगर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही थी। फिर मुझे उस भिखारी की याद आई जिसने मुझे पूजा के बारे में बताया था। जब उसे इतना पता था कि पूजा करैक्टरलेस है तो फिर उसे इतना भी ज़रूर पता होगा कि वो मेरे साथ ये सब क्यों कर रही है। आखिर वो किस दूसरे इंसान के कांटेक्ट में है जिसकी वजह से मेरे साथ ऐसा कर रही है। उस भिखारी ने ज़रूर पूजा के अंदर कोई ना कोई ऐसी बात देखी होगी जिसकी वजह से वो मुझे शादी वाले दिन इतनी बड़ी बात बताकर गया था। मुझे कुछ भी करके उस भिखारी को ढूंढना था। मैंने अपने एक दो दोस्त से उस भिखारी का हुलिया बताकर उनसे पूछना चाहा था, क्योंकि वो मेरी पत्नी के बारे में जानता था और पूजा तो कभी भी मुझे अपने मुंह से अपने काले कारनामों के बारे में नहीं बताएगी। एक दिन शाम के समय मैं अपने ऑफिस से घर आया तो मैंने अपने घर के दरवाजे के पास एक आदमी को खड़े हुए देखा था जिसने अपने आप को एक चादर में लपेटा हुआ था।
उसका चेहरा छुपा हुआ था। मैंने जब उसे चोरों की तरह अपने घर के आसपास घूमते हुए देखा तो मैं चौंक उठा था। मैंने अपनी बाइक को घर की साइड पर लगा दिया और मैंने उस आदमी के पास आकर उसे आवाज़ देकर रोका, मगर वो नहीं रुका, बल्कि मैं जल्दी से उसके पास गया और मैंने जैसे ही उसकी तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए थे, क्योंकि वो इंसान कोई और नहीं बल्कि वही भिखारी था जिसने शादी वाले दिन मुझे मेरी पत्नी के बारे में खबरदार किया था। इस समय मेरे घर के अंदर झांक कर क्या देख रहा था। मैंने उस भिखारी को रोकने की बहुत कोशिश की थी, मगर वो वहाँ से भागने में कामयाब हो गया था। मैंने काफ़ी दूर तक उसका पीछा किया था, मगर वो मेरे हाथ नहीं आया था। वो आखिर मेरे घर के दरवाजे पर क्या कर रहा था? मैं जैसे ही घर के अंदर गया तो मैंने देखा कि मेरी पत्नी के साथ कमरे में टीना भी बैठी हुई थी। जैसे ही मेरी नज़र उसके चेहरे पर पड़ी तो वो मेरे हाथ में चादर देखकर बुरी तरह से चौंक गई थी, क्योंकि जब मैंने उस भिखारी को रोकने की कोशिश की थी तब उसकी चादर मेरे हाथ में आ गई थी और वो खुद भाग निकला था। न जाने क्यों टीना के चेहरे पर एक अजीब सा डर साफ नज़र आ रहा था। मैं हैरानी से उसको देख रहा था। मुझे आइडिया हो गया था कि टीना इस चादर को ज़रूर पहचानती है। टीना इतने में ही मेरे कमरे से उठकर जा चुकी थी। मैंने गुस्से से पूजा की तरफ देखा और ना जाने कितने दिनों तक मैंने पूजा से कोई बात नहीं की थी, मगर मैं नोटिस कर रहा था कि कभी पूजा चोरी चुपके किसी से फ़ोन पर बात कर रही होती थी तो कभी मोबाइल छत पर ले जाती थी, तो कभी ऐसा होता था कि वो मेरे बिना ही अपने मायके चली जाया करती थी और आधी रात के समय भी वो बिस्तर से गायब होती। न जाने वो ये सब कुछ ऐसा क्यों कर रही थी। मैं समझ गया था कि मेरी पत्नी का किसी के साथ अफेयर ज़रूर चल रहा है, तभी तो वो मुझसे दूरी बनाकर ये सब कुछ कर रही है। लेकिन इस दौरान मैंने भी टीना से दोस्ती बढ़ानी शुरू कर दी थी। ये सब देखकर पूजा को जलन महसूस होती थी। मैंने सोच लिया था कि टीना वैसे भी मुझे प्रपोज कर चुकी है, अगर पूजा कुछ दिन और ये सब कुछ करती रही तो मैं उसे छोड़ दूंगा और टीना को एक्सेप्ट कर लूँगा, क्योंकि पूजा से ज़्यादा मेरी फ़िक्र टीना करती थी। आधी रात के समय जब मैं सो रहा था तो अचानक पूजा के मोबाइल पर किसी की कॉल आने लगी। उस दिन मैं गहरी नींद में सो रहा था, इसलिए पूजा के मोबाइल पर इतनी रात को आने वाली कॉल से फ़ौरन ही मेरी आंख खुल गई थी। मैंने चुपके से पूजा की तरफ देखा, जो धीमे धीमे कदमों से अपना मोबाइल उठाकर कमरे से बाहर जा रही थी। मैं उसे देख रहा था। फिर जब वो कमरे से बाहर निकल गई तो धीरे धीरे मैं उसका पीछा करने लगा। मैंने देखा कि आज भी वो छत पर जा रही है और उसने छत पर जाकर किसी से मोबाइल पर बात करना शुरू कर दी। मैंने सीढ़ियों से खड़े होकर उसकी बातें सुनी तो किसी से कह रही थी कि तुम प्लीज़ ऐसा कुछ मत करो जिसकी वजह से मेरा पति मुझे घर से निकालने पर मजबूर हो जाए। तुम कहते हो तो मैं तुमसे कल मिलने के लिए आ जाऊंगी, बताओ कहाँ आना है। फिर वो बोली, अच्छा ठीक है, मैं तुमसे मिलने के लिए कल पुराने वाले पार्क की तरफ आ जाऊंगी।
मगर अब तुम मुझे फ़ोन करना बंद करो प्लीज़, मुझे तंग करना छोड़ दो। ये कहकर मेरी पत्नी ने फ़ोन बंद कर दिया था। मैं जल्दी से दौड़कर अपने कमरे में आकर लेट गया था और सारी रात यही सोचता रहा था कि मेरी पत्नी मेरे साथ बेवफाई कर रही है, वो किसी अनजान मर्द से मिलने के लिए जाना चाहती है। इसी टेंशन की वजह से मुझे नींद नहीं आई थी और मैंने ठान लिया था कि मैं कल अपनी पत्नी का पीछा करके उसे रंगे हाथ पकड़ लूँगा। अगले दिन जब मेरी पत्नी मायके का बहाना बनाकर घर से निकल गई तो मैं भी उसका पीछा करते हुए घर से निकल गया था और फिर वो उसी पार्क में पहुंच गई थी। वो पार्क के अंदर झाड़ियों के पीछे चली गई और मैं झाड़ियों के करीब ही खड़े होकर उसकी और उस लड़के की बातें सुन रहा था जो पहले ही झाड़ी के पीछे खड़ा हुआ उसका इंतज़ार कर रहा था। वो उस लड़के से कहने लगी कि प्लीज़ तुम मेरा पीछा छोड़ क्यों नहीं देते, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरे साथ ऐसा मत करो। तभी उस लड़के के बोलने की आवाज़ आई। वो कहने लगा कि मैं तुमसे कहता हूँ कि खामोशी से मेरे पास आ जाओ, तुम्हारे पास अभी भी समय है, अपने पति को छोड़ दो, वरना तुम ये बात तो अच्छी तरह से जान गई हो कि मैं तुम्हारे पति के दिल में तुम्हारे खिलाफ अच्छा खासा शक बैठा चुका हूँ। इससे पहले वो तुम्हें धक्के मारकर उस घर से निकाल दें, तुम मेरे पास आ जाओ। मेरी पत्नी रोते हुए कहने लगी कि मैं अपने पति से बहुत प्यार करती हूँ और तुम्हारी वजह से मुझे कितना कुछ बर्दाश्त करना पड़ रहा है। वो मुझसे बात तक नहीं करता। आखिर मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? प्लीज़ मुझे मेरे पति के साथ खुश रहने दो। मुझे इसी तरह से बातें सुनते हुए काफ़ी देर हो गई थी। जब अचानक मैं झाड़ियाँ हटाकर दोनों की तरफ गया तो वो दोनों मुझे देखकर दंग रह गए थे, जबकि मैं हैरान इस बात पर था कि मेरी पत्नी के साथ खड़ा होने वाला लड़का और कोई नहीं, वही भिखारी था। वो अभी भी भागने की कोशिश कर रहा था। मैंने फ़ौरन उसे दबोच लिया और उसे मारना पीटना शुरू कर दिया। मेरी पत्नी ये सब देखकर बहुत डर गई थी, लेकिन मेरा हाथ जैसे ही उसकी दाढ़ी पर लगा तो उसकी दाढ़ी मेरे हाथ में थी। मैंने जैसे ही उसके चेहरे को गौर से देखा तो वो कोई और नहीं बल्कि टीना का भाई था। इसका मतलब ये था कि ये भेष बदलकर हर बार मेरे सामने आता था। मैंने अपने इंस्पेक्टर दोस्त को कॉल कर दी थी, जो मौके पर वहाँ पर आकर टीना के भाई को पकड़कर पुलिस स्टेशन ले गया था। मैंने पूजा को घर भेज दिया था, जबकि मैं भी पुलिस स्टेशन चला गया था। वहाँ जाने के बाद जब पुलिस की मार टीना के भाई पर पड़ी तो उसने सब कुछ बोल दिया था। वो कहने लगा कि मैंने पूजा को तुम्हारी और उसकी एंगेजमेंट में देखा था, उसकी खूबसूरती देखकर मैं पागल सा हो गया था, इसलिए मैंने सोचा कि पूजा को अपने प्यार के जाल में फंसा लेता हूँ, मगर वो इतनी शरीफ थी कि मुझे कभी उसका मोबाइल नंबर भी नहीं मिल सका और टीना तुमसे प्यार करती थी, इसलिए हम दोनों भाई बहन ने मिलकर ये प्लान बनाया कि मैं भिखारी बनकर तुम्हारी नज़रों में पूजा को करेक्टरलेस साबित कर दूंगा और इस तरह टीना धीरे धीरे तुम्हारे करीब आने लगेगी और तुम्हारे दिल में पूजा के लिए नफ़रत बढ़ने लगेगी। इस तरह तुम पूजा को छोड़ दोगे और टीना को एक्सेप्ट कर लोगे, जबकि मैं पूजा को अपना लूँगा और इस तरह हम दोनों का घर बस जाएगा। मैंने पूजा को कॉल करके परेशान करना शुरू कर दिया था। शादी वाले दिन मैंने उसे शादी हॉल से गायब करवा लिया था और उसके साथ गलत काम करने की कोशिश करने लगा ताकि मैं उसे ब्लैकमेल करने में और ज़्यादा कामयाब हो जाऊं और तुम उसे आसानी से छोड़ दो। मैं उसका वीडियो भी बना रहा था, मगर वहाँ पर पूजा मेरे सिर पर पत्थर मारकर भाग गई। मैं घायल हो गया था। मैंने तुम दोनों की शादी रोकने की बहुत कोशिश की, मगर शादी नहीं रुक सकी थी। इसलिए मैंने तुम्हारे दिमाग में पूजा के खिलाफ शक डालने की कोशिश की थी। पूजा भले ही मुझे घायल करके वहाँ से भाग गई थी, लेकिन मेरे पास उसके साथ की वीडियो थी। मैं उसे वो वीडियो दिखाकर ब्लैकमेल कर रहा था, इसलिए वो आधी रात को भी मेरी कॉल उठा लिया करती थी और तुम्हारे दिल में शक आने लगा था। उसकी पूरी बात सुनने के बाद मेरे दोस्त ने उसकी खूब धुलाई की थी। मैंने कहा था कि इसे जेल में रखकर बहुत मारना। फिर मैं घर आ गया और मैंने अपने घर वालों को टीना और उसके भाई की सच्चाई बताई। मेरे घर वालों को बहुत गुस्सा आया था। मेरी बहन कहने लगी कि मुझे तो ये दोनों भाई बहन शुरू से ही पसंद नहीं थे, आप लोगों ने ही उसे हमारे घर में आने की छूट दी हुई थी। मैं कमरे में चला गया और मैंने वहाँ जाकर पूजा को तसल्ली दी और उससे पूरी बात पूछी। पूजा कहने लगी, उसने मुझे शादी की शाम को शादी हॉल से उठवा लिया था और मुझे किसी छोटे से घर में रखा गया था। वहाँ जाने के बाद मेरे साथ वो ज़बरदस्ती कर रहा था। तभी मुझे वहाँ पर रखा हुआ एक छोटा सा पत्थर मिल गया और मैंने उसके सर पर दे मारा। मैं भागकर शादी हॉल आई तो मेरी मम्मी मुझे देखकर घबरा गई थी। मैंने इस बारे में उनको सब कुछ बता दिया था तो उन्होंने मुझे खामोश रहने के लिए कहा था और कहा था कि बस एक बार शादी हो जाए तो ये बात किसी को मत बताना। भले ही उसने तुम्हारी इज्जत के साथ खिलवाड़ नहीं किया, मगर लोगों को ये बात पता चल गई तो लोग यही समझेंगे कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हो चुका है और इस तरह तुम्हारी शादी में रुकावट आ जाएगी। मेरी मम्मी ने मुझसे कहा था कि इस बारे में तुम किसी को भी कुछ मत बताना, मगर मैं नहीं जानती थी कि टीना का भाई मुझे शादी के बाद भी परेशान करेगा। शादी की रात जब मैं कमरे में बैठी हुई थी तब टीना कमरे में आई थी और मुझे वो वीडियो दिखाकर ब्लैकमेल करके चली गई थी। उसका कहना था कि अगर तुमने अपने पति के करीब जाने की कोशिश की तो ये वीडियो तुम्हारे पति को दिखा दूंगी। इस वीडियो में साफ नज़र आ रहा है कि तुम्हारे साथ कोई इंसान गलत कर रहा है। इसमें मेरे भाई का चेहरा नहीं आया है, मगर तुम साफ नज़र आ रही हो। तुम्हारा पति मेरे भाई पर यकीन ना करके तुम पर बेवफाई का आरोप लगा देगा और तुम्हें घर से निकाल देगा। इसलिए जितना हो सके अपने पति से दूर रहना।
आपको लगता था कि टीना के साथ मेरी दोस्ती बढ़ गई है, मगर वो मुझे यहाँ पर डराने के लिए और ब्लैकमेल करने के लिए आती थी। मैंने डर के मारे आपको कुछ नहीं बताया था और उसका भाई भी मुझे फ़ोन करके कभी छत पर बात करने के लिए बुलाता था तो कभी बार बार फ़ोन करके मुझे परेशान किया करता था। मैं चाहती थी कि ये बात आपको पता ना चले, मगर आपके दिल में धीरे धीरे मेरे लिए शक पैदा हो रहा था। ये कहकर मेरी पत्नी फूट फूट कर रोने लगी थी। मैंने अपनी पत्नी को समझाया कि उसे जेल भेज दिया गया है, उसे सज़ा मिल गई है, मगर तुम परेशान ना हो, अब मैं तुम्हारे साथ हूँ और मैं किसी की बातों में नहीं आने वाला। इस तरह मैं धीरे धीरे सब कुछ भूल गया था। टीना को भी उसके किए की सज़ा मिल गई थी, क्योंकि मेरे मम्मी पापा ने उन दोनों बहन भाई की शिकायत उनके घर जाकर कर दी थी। टीना के भाई को तो मैंने अपने दोस्त से कहकर बहुत पिटवाया था। मैं पूजा के साथ एक अच्छी और सुकून भरी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ और हम दोनों पति पत्नी एक दूसरे पर बहुत भरोसा करते हैं। लोग हमारे रिश्तों को तब ख़राब करते हैं जब हम उन्हें बढ़ावा देते हैं। जैसे मेरी पत्नी उन लोगों की बातें खामोशी से बर्दाश्त करती रही, डरती रही और वो लोग मेरे दिमाग में मेरी पत्नी के खिलाफ उल्टी सीधी बातें डालते रहे। पति पत्नी को हमेशा एक दूसरे पर भरोसा रखना चाहिए और जितना हो सके दूसरों की बातों पर ध्यान ना देकर एक दूसरे के साथ अपना लड़ाई झगड़ा बैठकर और तसल्ली से सुलझाने की कोशिश करें, क्योंकि आजकल की दुनिया में लोग पति पत्नी का रिश्ता तुड़वाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। मैं सारी पत्नियों और सारे पतियों से यही बात कहना चाहता हूँ, अगर आपके बीच कोई झगड़ा चल रहा है तो उसे खुद बैठकर सुलझाइए, या किसी को भी एक दूसरे पर शक है तो उसके पास बैठकर बात को तसल्ली के साथ क्लियर कर लें। दूसरों की बातों पर भरोसा करके अपनी ज़िंदगी और खूबसूरत रिश्ते को ख़राब ना करें। तो दोस्तों, इस कहानी को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नई कहानी के साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद।